वीडियो को अभी लाइक कर दीजे और लेटेस्ट टेचनलोजी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीज़े रवी ब्लॉक्स टेक चानल को और दबाई ये बल आईकेन वोट सुप दोस्तो मेरा नाम रवी शंकर है और सुवत आपका मेरी चानल रवी ब्रॉक्स टैक में तो दोस्तो AMD लॉंच कने वाला है अपना नया ग्राफिक्स कार्ड और वो भी AMD Radeon RX 6000 सीरीज का ग्राफिक्स कार्ड होगा यह वो भी R&DA 2 refresh version होगा जो कि launch होने वाला है बहुत ही जल्द वो कब launch होगा exactly क्या क्या इसमें आप लोगों को performance कैसा देखने को मिलेगा क्या price होगा वो सभी आप लोगों को इस वीडियो में पता चल जाएगा तो वीडियो को पूरे एंड तक देखते रहना बहुत ही जाद इंट्रेस्टिंग होने वाली है और उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नहीं आए हो तो चैनल के सब्सक्राइब वडियों को दबाकर तो डालना क्योंकि मैंसे इन लीडिस टेकर अपडेट इन डीटेल इलाता हो जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं चाहोगे मिस करन तो दोस्तों लौंच सबसे पहले यह होने वाला है मिड 2022 में AMD ने अफिशली अनौंस कर दिया है इसे और मिड 2022 मतबार ऑर जुलाई आउगस्त में आप लोगों को यह देखने को मिल जाएगा और साथी में यह जो मिलेगा मिड 2022 में वो CRX 6500 नौन XT ग्राफिक्स काड होग वो कुछ दिन बाद आएगा और इसका प्राइस की बाद करें तो दोस्तों इसका प्राइस अभी अब जीप्यूब किया जा रहा है कि उसका प्राइस बहुत ही जादा बढ़ जाएगा आराउंड फॉर्टी टू फिफ्टी के तो होई जाएगा जो कि सद में जादा है एक जीप्यू के लिए पर हाँ यह परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छा देता है आप लोग जैसा कि देख सकते हो ग्राफ में देखी सकते की नहीं मतलब कौन सा गेमिक जीप्यू है आपका एंवीडिया का है या फिर एमडी का है कमेंट में जरू बताना तो वह दोस तो एतना ही था इस विडियों में उमीद करता हूं वीडियो पसंद आई अगर पसंद आई तो वीडियों को जरू से लाइक करना और कमेंट में अपने ऊपिनियों इस वीडियो के बारे में और कोई भी कॉश्चिन्स थो तो कॉंमें शेक्ष में पूल सकती हूं मैं हरे क्क्रेशिं की रिपलाई जरू करता हूं और शेर करऊ इस वीडियो को सभी के साब और चैनल में नहीं आये हो तो चैनल के सब्सक्राइबरें को दबा करें तो डालना क्योंकि मैं से इन लेटेस्टेक के अबडेट्स इन डिटेल डिली रात आता हूँ जो कि आप लोग विल्कुल भी नहीं चाहोगे मिस करना और दोसों लोग बहुत ही जादा करीब हैं टू के सब्सक्राइबरें के लिए जैसे कि आप लोग सब्सक्राइब भी कर दो तो फिर मिलते अगले वीडियो में तब तक लिए गुडबाई टेक केर जय है